नमस्ते गाइस, कैसे हो आप सब? techrakshit का six weekly tech updates episode में आपका स्वागत है। तो वीडियो शुरू करने से पहले उस लाल रेड बटन को दबा दीजिए, वरना आगे जाके अच्छी कंटेंट को मिस करोगे। दबा दिया ना पक्का? तो एपिसोड को शुरू करते हैं, आइए। पहला अपडेट ट्राई की तरफ से है। तो मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि telecom regulatory authority of India वाले स्पैम कॉल करने के लिए यूज़ करने वाली नंबर्स को और इन फोन नंबर्स को मिसयूज़ करने वाली कंपनीज को बैन करना चाहते हैं। एंड ट्राई ने ऑलरेडी इसको एग्जीक्यूट करना शुरू कर दी है और अब तक इन्होंने कुछ 50 कंपनीज को ब्लैकलिस्ट किया है and two lakh seventy five thousand phone numbers को ब्लॉक कर दिया है। सो लिटरली गवर्नमेंट बढ़िया काम कर रहा है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो एक दिन स्कैम कॉल्स बहुत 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 कम हो जाएगा। नेक्स्ट, Instagram की तरफ से भी कुछ अपडेट्स है। फर्स्ट वन इज, अब तक आप पोस्ट करने के वक्त उस पोस्ट के ऊपर टेक्स्ट को ऐड नहीं कर सकते थे, लेकिन अब आप एक पोस्ट के ऊपर टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं और साथ ही उस पोस्ट के ऊपर मल्टीपल फोटोज को ऐड भी कर सकते हैं। इसके अलावा अब से आप रील्स को जूम भी कर सकते हैं। लास्टली Instagram की तरफ से एक और इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो मोस्टली पिछले वीडियो में लगता है मैंने आपको बताया था कि यूएस में टीनेजर्स ज़्यादा Instagram को यूज़ कर रहे हैं। देयरफॉर यूएसए गवर्नमेंट इसे रेस्ट्रिक्ट करने के लिए कुछ नया रूल्स लाना चाहते थे, तो अब ये रूल्स आ गया है एंड Instagram भी इन रूल्स को ओब्लाइज होके नया टीन अकाउंट्स को लाया है। ये आप कह सकते हैं कि most restricted version of Instagram है। सो, इसका रेस्ट्रिक्शंस है, एक ये अकाउंट्स प्राइवेट होगा, दूसरा रात 10 बजे से सुबह 7 बजे तक नोटिफिकेशंस म्यूट होंगे एंड ऑल्सो ये अंडर 18 यूजर्स सिर्फ उनकी फॉलोअर्स से मैसेज रिसीव कर सकते हैं। ऑल्सो पेरेंट्स अगर चाहते हैं तो ऐप लिमिट भी सेट कर सकते हैं। प्लस ऑप्शनली बच्चे किसके साथ चैट कर रहे हैं ये भी पेरेंट्स देख सकते हैं। नहीं मतलब वो चैट्स को पढ़ नहीं सकते, बस उनके बच्चे कौन से यूज़र के साथ मैसेज कर रहा है उसे देख सकते हैं। ये रिस्ट्रिक्शंस जो भी नया अंडर 18 यूज़र साइन अप होगा तो उसके लिए ऑलरेडी ये अप्लाई होना शुरू हुआ है, लेकिन जो एग्जिस्टिंग यूज़र्स है उनको अगले दो महीनों में USA, UK, Canada and Australia में ये फीचर रोल आउट होगा और अराउंड द ग्लोब ये रिस्ट्रिक्शंस 2025 जनवरी में रिलीज होगा। मेरे हिसाब से ये एक बढ़िया मूव है क्योंकि अब बच्चों को लिमिट में नहीं रखेंगे तो आगे वो हमारे हाथ से छूट जाएंगे। नेक्स्ट न्यूज़ आरबीआई की तरफ से है। तो अब तक आप एटीएम में यूपीआई के थ्रू कैश को विड्रॉ कर सकते थे, लेकिन जल्दी ही आप यूपीआई के थ्रू एटीएम में कैश को डिपॉजिट भी कर सकते हैं एंड सिर्फ आपके अकाउंट को ही नहीं दूसरे बंदे के अकाउंट को भी कैश को डिपॉजिट कर सकते हैं। That's crazy. यह फीचर को यूज करने के लिए एक यूपीआई एनेबल्ड एटीएम में जाना होगा, फिर वहां पर deposit cash through UPI option को सेलेक्ट करना होगा। बाद में एटीएम एक क्यूआर कोड को दिखाएगा, उसे यूपीआई ऐप के थ्रू स्कैन करना होगा। बाद में ऐप में बेनिफिशियरी को सिलेक्ट करके अमाउंट एंटर करना पड़ेगा, फिर कैश को एटीएम में डालना पड़ेगा। आखिर में एटीएम में दिखने वाली अमाउंट और आपकी ऐप में दिखने वाली अमाउंट को वेरीफाई करने के बाद प्रोसीड क्लिक करना होगा। फिर ये अमाउंट बेनिफिशियरी के अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। फिलहाल तो आरबीआई ने इस मेथड को यूज करके कैश डिपॉजिट करने की लिमिट 50,000 रखा है, लेकिन बैंक्स को फ्रीडम है इस लिमिट को और कम करने के लिए। एनीवेज, मुझे तो फीचर अच्छा लगा क्योंकि कार्ड अगर घर पे भूल गई तो जाके लेने के बीच एटीएम अगर लंच ब्रेक में चला गया तो।
नेक्स्ट मेरा favourite update legendary drone company DJI ने उनका नया नियो ड्रोन को लॉन्च किया है। ये DJI का अब तक का स्मॉलेस्ट ड्रोन है, सिर्फ 135 ग्राम्स है और इसका प्राइस भी उतना ही कम है, $200, मतलब कुछ सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास, सिर्फ ड्रोन के लिए ऑब्वियसली। यह ड्रोन का फीचर्स है 4K recording at 30 FPS, 22 GB of internal storage, 18 minutes of flight time और सेंसर्स इसमें आपको सिर्फ डाउनवर्ड फेसिंग मिलेगा। एंड DJI कहता है कि ये सिर्फ सोशल मीडिया या पर्सनल यूज़ के लिए बनाया है, कमर्शियल पर्पसेस के लिए लाइक प्री वेडिंग शूट हो गया या एडवर्टाइजमेंट हो गया, उसके लिए ये सूटेबल नहीं है बिकॉज इसका सेंसर साइज छोटा है तो ये ज़्यादा डिटेल्स कैप्चर नहीं कर पाएगा। देयरफॉर DJI ने सिर्फ इसे पर्सनल यूज़ के लिए बनाया है। यहाँ पर एक और पॉइंट नोट करना है कि इस ड्रोन के साथ रिमोट नहीं मिलेगा क्योंकि ड्रोन के ऊपर ही कुछ मोड्स का बटन्स है, उसको क्लिक करेंगे तो ड्रोन ऊपर उस मोड में जाके हमें फिल्म करेगा। एंड इन केस ये मोड्स आपको काफ़ी नहीं है तो फ़ोन में DJI fly ऐप को इंस्टॉल करके उसके थ्रू ड्रोन को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एडिशनल रेंज और इंटेलिजेंट फ्लाइट मोड्स चाहिए तो $159 देके DJI का RCN3 रिमोट लेना पड़ेगा। ओवरऑल देखा जाए तो वैल्यू फॉर मनी ड्रोन है। मार्केट में भी इस प्राइस का ड्रोन्स मिलता है लेकिन वो बकवास होता है, लेकिन ये हमारे इंडिया वाले कब बनाएंगे ऐसा ड्रोन। नेक्स्ट खबर टेस्ला कार कंपनी का ओनर elonmusk जी का न्यूरालिंक कंपनी की तरफ से है। सो ये कंपनी ब्रेन के अंदर इलेक्ट्रॉनिक चिप को इंप्लांट करने के लिए माना जाता है, जिससे हम एक डिवाइस को छुए बिना सिर्फ हमारी सोच से कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कंपनी ने रिसेंटली ब्लाइंड साइट नाम की एक डिवाइस बनाया है, इससे एक अंध व्यक्ति को उसकी दृष्टि वापस मिलेगी। तो ये कुछ इस तरह से काम करता है। पहले ब्लाइंड साइट डिवाइस के अंदर की कैमरास फुटेज को कैप्चर कर लेता है, फिर इस इंफॉर्मेशन को ब्रेन के अंदर की neuralink chip को भेजता है, फिर वो चिप इस डिटेल्स को ब्रेन की विजुअल कॉर्टेक्स पार्ट को भेजता है। विजुअल कॉर्टेक्स एक ब्रेन का पार्ट है जो रिस्पॉन्सिबल है हम जो भी देखते हैं उसे प्रोसेस करने के लिए। देयरफॉर हमारी ब्रेन की ये पार्ट ठीक रहा तभी ये डिवाइस काम करेगा। ऑल्सो elonmusk जी के हिसाब से ये डिवाइस फर्स्ट वर्जन होने के कारण इसमें क्लैरिटी थोड़ा कम होगा, लेकिन जाते जाते जब टेक्नोलॉजी एडवांस्ड होगा इसका क्लैरिटी भी बढ़ेगा। एंड ये कहते हैं फ्यूचर में इस डिवाइस को यूज़ करके हम डिफरेंट वेवलेंथ्स ऑफ लाइट्स को भी देख सकते हैं, लाइक अल्ट्रावायलेट हो गया और इंफ्रारेड, जो हम अपनी आंख से नहीं देख सकते हैं। एंड गुड न्यूज़ है कि अमेरिकन गवर्नमेंट ने इस डिवाइस का एक्सपेरिमेंटल यूज़ के लिए क्लियरेंस दे दी है। भाई साहब मैं तो इस डिवाइस को देखने के लिए बहुत इंतजार कर रहा हूँ क्योंकि ये तो नेक्स्ट लेवल टेक्नोलॉजी है। आपको क्या लगता है कमेंट्स में बताइए। आखिरी अपडेट अमेजॉन और फ्लिपकार्ट के बारे में है। तो मैं रिसेंटली इन दोनों के ऐप में स्क्रॉल कर रहा था कुछ इंटरेस्टिंग डिवाइसेस को देखने के लिए, लेकिन अचानक मेरे सामने एक बैनर आया जिसे देख के मैं एकदम चौंक गया क्योंकि ये ई कॉम जायंट्स अब टू व्हीलर्स को भी सेल करने लगे हैं एंड इसका प्राइस शोरूम के हिसाब से कुछ कम था और उसके ऊपर कैश बैक्स भी था। क्या पता शॉर्टली ये शायद कार्स को भी सेल करेंगे। <laughs> यार देखो मुझे क्या लगता है ना, अगर कोई इंटेलिजेंट सेल्फिश बंदा है तो वो पहले शोरूम में जाके गाड़ी का एक्सपीरियंस लेगा और पसंद आया तो ऑनलाइन में जाके और कम प्राइस में बुक करेगा। तो आगे के दिनों में शायद शोरूम वालों की बहुत वाट लगेगी और वो शायद सिर्फ सर्विसेज से पैसा कमा पाएंगे। तो पहले ई कॉम आने के बाद रिटेल बिजनेसेस की वाट लग गई और अब बारी है शायद व्हीकल डीलर की। यह एपिसोड के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और आपकी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिए और हाँ, Instagram में भी फॉलो कर लीजिए। इसी तरह की कमाल की टेक अपडेट्स के साथ अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक पता है ना, जय हिंद, वंदे मातरम।